हेलो डियर स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है आपके इस अपने YouTube channel MKAlam mathematics classes में। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के चैप्टर नंबर टू जो Polynomial है, बहुपद है, उसके कुछ MCQs का क्वेश्चन देखेंगे। पिछले वीडियोस में हम लोग चैप्टर नंबर वन के कुछ MCQs देखे थे, है ना। अब इस टाइप से अगर सोल्व करेंगे तो कोई भी क्वेश्चन को आसानी से सोल्व कर सकते हैं। हम सिर्फ क्वेश्चन को कुछ कुछ क्वेश्चन लिए हैं ताकि आप क्या कर सके, समझ सके और उसके अनुसार अब बोर्ड में भी, बोर्ड में कोई हाई लेवल वाला क्वेश्चन नहीं आता है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन आता है और इसी में से बहुत सब क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो आप हमारे साथ कंटिन्यू बने रहिए। अगर आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या देके रखा है कि निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं है। अब बहुपद नहीं है तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि कोई बहुपद नहीं हो सकता है उसके लिए। अच्छा, बहुपद होने के लिए क्या कंडीशन है कि जो चर का घात है वो पूर्ण संख्या हो। क्या हो? चर का घात पूर्ण संख्या हो। इससे क्या मतलब, अगर हम कोई भी लेते हैं, मान लो फोर एक्स स्क्वायर, तो यहाँ जो ये स्क्वायर है ये क्या है, एक पूर्ण संख्या है। पूर्ण संख्या किससे शुरू होता है? जीरो से, zero one two three four इस तरह से। इसका मतलब क्या पता चला कि पावर में माइनस नहीं होना चाहिए, है ना, या बटे में नहीं होना चाहिए। अगर हम लिख दें रूट एक्स या फाइव रूट एक्स, तो ये क्या एक बहुपद होगा? नहीं होगा। अगर हम वहीं पर लिख दें एक्स पे पावर माइनस थ्री, तो क्या ये बहुपद होगा? नहीं होगा। तो अब यहाँ पर देख लो कि बहुपद नहीं है तो two by three x plus one, यहाँ पर देखो सिर्फ एक्स से हम लोग को मतलब है, तो यहाँ पर पूर्ण पावर में एक छुपा हुआ है, इसका मतलब ये होगा। यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर भी सिर्फ एक्स है, यहाँ पर पावर में दो है, ये भी होगा। यहाँ पर भी ये भी होगा। और यहाँ पर क्या देख रखा है, वन बाई एक्स पे पावर माइनस वन, तो जब बटे में हो तो ऊपर जाता है तो पावर क्या होता है, माइनस में हो जाता है, इसीलिए यही आंसर क्या होगा, सही होगा कि जो बहुपद नहीं है। समझ में आया? अब इस टाइप से कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आसानी से बना लेना। क्वेश्चन नंबर टू देखो, यदि पी एक्स बराबर x square minus three x minus four तो पी एक्स का एक शून्यंक होगा। अगर ये दिया हुआ रहे तो शून्यंक होगा। हम लोग को क्या चाहिए, शून्यंक। तो शून्यंक निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसका ये निकालते हैं, हम दो तरीका बताते हैं जो आपको आसान लगे। पहले इसका फैक्टर करते हैं, यानी x square minus three x minus four, और इसको कैसे निकालते हो, ये इन दोनों को गुना करते हो, है ना। अब इसको बीच वाले को तोड़ा जाता है, तो बीच वाले को कैसे तोड़ते हैं, तो इस प्रकार तोड़ते हैं कि जोड़ने या घटाने पर इसी के बराबर आए और गुना करने पर इन दोनों के गुणनफल के बराबर आए। इन दोनों का गुणनफल क्या होता है, माइनस फोर एक्स स्क्वायर। तो इसी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, माइनस फोर प्लस एक्स और माइनस फोर। सुन में आया? अब इन दोनों में से ये कॉमन लो, एक्स कॉमन आएगा तो बचेगा क्या, यहाँ पर एक्स बचेगा और यहाँ पर क्या बचेगा, फोर बचेगा। उसी तरह से यहाँ पर देखो एक्स प्लस फोर, ये एक्स माइनस फोर ये भी ब्रैकेट में आना चाहिए, तो यहाँ पर कॉमन में क्या आएगा, वन कॉमन आएगा। इसका मतलब तुम्हारा क्या आ गया, एक्स माइनस फोर एक ब्रैकेट में, एक ब्रैकेट में एक्स प्लस वन बचेगा, यहाँ पर वन छुपा हुआ है।
अब इसका शून्यांक जो निकालोगे तो कैसे निकालोगे, x माइनस फोर बराबर जीरो, यानी x बराबर क्या आएगा, फोर आएगा, और एक शून्यांक क्या होगा, x प्लस वन बराबर जीरो, और x क्या हो जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। तो दो शून्यांक हुआ, द्विघात समीकरण के दो शून्यांक होते हैं, एक यहाँ पर क्या आ गया माइनस वन और एक चार आ गया। तो देखो माइनस वन तो है नहीं कहीं पर, चार है, तो ये आंसर सही होगा। और दूसरा तरीका क्या होगा, तो क्या करेंगे हम लोग ऑप्शन को बैठा के देखेंगे, अगर जीरो के बराबर आता है तब वो आंसर सही हो जाएगा। जैसे देखो यहाँ पर ऑप्शन में टू दिया हुआ है, तो यहाँ पर दो का स्क्वायर कितना हो गया, दिमाग में रखो चार, और माइनस दो तिया छः, तो चार में से छह गया माइनस दो, माइनस चार, माइनस छः, इसका मतलब ये नहीं होगा। उसी तरह जीरो बैठा के देखो तो जीरो बैठाओगे तो जीरो का स्क्वायर जीरो, यहाँ पर भी जीरो, बचा क्या माइनस फोर, ये भी नहीं होगा। तीन बैठा करके देखो, तीन का स्क्वायर नौ माइनस छः, तो नौ में छः गया बचा कितना तीन, तीन में से चार माइनस करोगे तो माइनस वन, ये भी नहीं होगा। तो इसको बैठा के देखो चार को, तो चार का स्क्वायर सोलह है, माइनस चार तिया बारह, सोलह में से बारह गया तो बचा चार, चार में से चार गया जीरो, इसका मतलब ये इसका क्या होगा आंसर होगा। आपको जो बेस्ट लगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, यदि बहुपद px का एक गुणनखंड x प्लस वन हो तो बहुपद px का एक शून्यंक होगा। बताओ अगर ये गुणनखंड है तो इसका शून्यंक क्या होगा, यानी इसको बराबर जीरो पुट करो और यहां से अगर शून्यंक निकालोगे तो ये प्लस में है, उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस वन, तो x बराबर माइनस वन, शून्यंक क्या हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा। Option number A is correct answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर देखो, यदि बहुपद px का एक शून्यंक चार हो, क्या देख रखा ढंग से देखो, px का एक शून्यंक क्या है चार है, और px निम्नलिखित में से किससे अवश्य विभाज्य होगा, तो ये पता करो कि शून्यंक जब चार होता है इसका मतलब पहले ये कहीं ना कहीं ऐसे रहा होगा x बराबर फोर, यानी ये x बराबर फोर कब आएगा, इसका मतलब ये पहले ऐसे था माइनस में इधर x माइनस फोर बराबर जीरो, तो x माइनस फोर क्या हो गया इसका एक है ना, इससे विभाज्य होगा, तो आंसर क्या हो जाएगा x माइनस फोर। ये option number D is correct answer. समझ में आ रहा, जहां पर नहीं आ रहा वहां पर पूछ लेना कमेंट करके, हम बता देंगे। फिर फाइव नंबर क्वेश्चन देखो, यदि किसी बहुपद पी एक्स बराबर x square minus two x plus five के शून्यंक अल्फा बीटा, ये पढ़े हो अल्फा बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन आया, पढ़े हो ना, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है माइनस बी बाई ए होता है ना, और अल्फा इंटू बीटा होता है सी बाई ए, तो बी क्या होगा बीच वाला टर्म, यानी माइनस तो पहले से है यहाँ पर, तो माइनस और माइनस बी के जगह में टू और ए के जगह में क्या वन छुपा हुआ है, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो आंसर क्या हो जाएगा टू हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी करेक्ट होगा। सुन में आया, ए को मत मार देना गलती से भी। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो अब, यदि किसी द्विघात बहुपद पी एक्स बराबर two x square plus three x minus four के शून्यंक अल्फा बीटा हो तो अल्फा इंटू बीटा, अभी बताए अल्फा इंटू बीटा का फॉर्मूला क्या होता है सी बाई ए, और सी क्या है यहाँ पर minus four, minus four by two हो जाएगा। ये ए होता है ना, क्या फॉर्मूला होता है द्विघात समीकरण का, A x square plus B x plus C बराबर जीरो, यही होता है। यानी सी बाई ए तो माइनस फोर बाई टू, और माइनस फोर बाई टू अगर निकालोगे तो क्या होगा, दो दूना चार, यानी माइनस दो आंसर हो जाएगा। तो माइनस दो कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, यदि बहुपद पी एक्स बराबर four x cube minus five x square plus three x plus seven के शून्यंक अल्फा बीटा और गामा हो तो अल्फा बीटा गामा का मान क्या होगा। तो इसमें जो त्रिघात बहुपद है इसका आपको याद होना चाहिए कि त्रिघात बहुपद इस तरह का होता है, a x cube plus b x square plus c x plus d बराबर जीरो, इस टाइप से होता है। तो इसमें भी उसी तरह होगा, alpha plus beta plus gamma, ये किसके बराबर होता है, ये पता होना चाहिए आपको कि माइनस बी बाई ए के बराबर होता है ये, उसी के रूप में। उसी तरह अगर हम बोले कि alpha into beta into gamma, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस डी बाई ए, समझ में आया, माइनस डी बाई ए। उसी तरह अगर हम बोले कि alpha beta plus beta gamma, ये याद रखना, ये फॉर्मूला याद रखना, प्लस गामा अल्फा, ये किसके बराबर होगा, तो ये हो जाएगा आपका सी बाई ए के बराबर, समझ में आया। तो हम लोग को चाहिए क्या यहाँ पर, अल्फा बीटा गामा इंटू के रूप में, तो माइनस डी बाई ए। अब माइनस डी बाई ए कौन सा, ये वाला डी ए ही करना होगा, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये डी, और माइनस में तो माइनस सेवन बाई फोर, हाँ समझ में आया। और माइनस सेवन बाई फोर कहाँ पर नजर आ रहा है, ऑप्शन नंबर ए पर, तो option number A is correct answer. उसी तरह एट नंबर क्वेश्चन देखो क्या देख रखा है, यदि द्विघात बहुपद पी एक्स इस प्रकार है कि पी वन बराबर माइनस सिक्स और इसके शून्यंगु का योग माइनस योग चार और गुणनफल माइनस तीन है, तो पी एक्स बराबर होगा। तो ये डायरेक्ट इसमें भी फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। अगर आप पढ़े हैं सही से तो क्या होता है फॉर्मूला कि आपको क्या देके रखा है, अल्फा प्लस बीटा देके रखा है, शून्यंकु का योग ये होना होता है, और क्वेश्चन में क्या देके रखा है, अल्फा प्लस बीटा चार और अल्फा इंटू बीटा माइनस तीन, अल्फा इंटू बीटा क्या देके रखा है, माइनस तीन दिया हुआ है। तो द्विघात समीकरण कैसे निकलता है, तो पता होना चाहिए आपको कि इसका फॉर्मूला होता है x square plus alpha into beta और into x plus alpha into gamma, यहाँ पर माइनस होगा, x square minus alpha into beta plus x plus alpha into beta. अगर एक बार हम चेक कर लेते हैं, हाँ क्या होगा, x square minus alpha into beta plus into x plus alpha into, यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा होगा। ठीक है, तो फॉर्मूला में लगा दो, x square minus alpha plus beta कितना, फोर, तो फोर एक्स और प्लस अल्फा इंटू बीटा, तो प्लस इंटू माइनस माइनस हो जाएगा यानी माइनस थ्री। तो द्विघात समीकरण क्या हो जाएगा आपका, x square minus four x minus three, x square minus four x minus three कहाँ पर नजर आ रहा है आपको, तो ये वाला ऑप्शन नंबर बी सही हो गया, समझ में आया। उसी तरह लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इस एक्सरसाइज का, क्या देख रखा है क्वेश्चन में, नौ नंबर देखो, भाग एल्गोरिथम से px बराबर q x into g x plus r x, जहां जी एक्स बराबर जीरो नहीं है, भाजक है, यानी ये जी एक्स क्या है, भाजक है, तो निम्नलिखित में से कौन सही है? तो आप पढ़े होंगे कि क्या होता है, हम लोग किसी बहुपद पी एक्स को भाग देते हैं किससे, जी एक्स से, तो निकलता क्या है, क्यू एक्स निकलता है, और रिमाइंडर में बचता क्या है, आर एक्स, है कि नहीं। तो अगर हम किसी से भाग देते हैं तो रिमाइंडर हमेशा क्या होगा, इससे छोटा होगा, ये याद होना चाहिए आपको। तो यहां पर ऑप्शन में ए में क्या दिया हुआ है कि आर एक्स का घात क्यू एक्स से छोटा, यानी इससे छोटा, हम लोग को तो इससे कोई लेना देना है नहीं, है ना, वो कुछ भी निकल सकता है। बी नंबर क्या देख रखा है कि आर एक्स का घात जी एक्स से छोटा होगा, तो क्या होगा, यही ऑप्शन सही होगा। सुन में आया, आर एक्स यानी इसका घात हमेशा इससे क्या होगा, छोटा होगा। सी नंबर में क्या देख रखा है, इसको भी देख लेते हैं, क्यू एक्स पी एक्स का गुणनखंड अवश्य होगा, क्यू एक्स पी एक्स का गुणनखंड अवश्य होगा, ये जरूरी नहीं है, है कि नहीं। डी नंबर में क्या, पी एक्स जी एक्स का गुणनखंड होगा, ये भी जरूरी नहीं है। समझ में आया? तो आज यहीं तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बने रहिए हमारे साथ रेगुलर वीडियोस के लिए, ठीक है।